नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है the Education में। The Education के इस वीडियो के माध्यम से आज बात करेंगे रेलवे में सालों से लाखों की संख्या में खाली पड़े वैकेंसी के बारे में, जो सरकार की गलती और रेलवे की धीमी बहाली प्रतिक्रिया को लेकर इन सभी पद को अब तक नहीं भरा गया है। रेलवे में अभी फिलहाल दो पॉइंट पैंसठ लाख से अधिक पद खाली है और इस साल के अंत तक तीन लाख पंद्रह हजार पद खाली हो जाएंगे और ऐसे में इन सभी वैकेंसी को भरना बहुत ही जरूरी है। अगर नहीं भरा जाएगा तो रेलवे विभाग में भविष्य में काफ़ी संकट होगा, क्योंकि एक रेलवे कर्मी के ऊपर काम का बोझ दुगुना से तीन गुना है और हर साल जो कर्मचारी रिटायर हो रहे हैं उससे आधे भी कर्मचारी को नहीं भरा जा रहा है। ऐसे में इन सभी वैकेंसी को भरना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताएंगे कि रेलवे में 2008 से लेकर अब तक कितनी वैकेंसी खाली हुई और आगे कितनी वैकेंसी खाली होगी और किस जोन में कितनी वैकेंसी खाली है और किस लेवल की वैकेंसी खाली है, इसकी जानकारी आप लोगों को देंगे और इस वैकेंसी को कैसे भरा जा सकता है और भरने के लिए क्या-क्या सरकार को करना होगा, इसकी भी पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अभी तक अगर आप लोगों ने the Education channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग the Education को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, यह जानकारी दैनिक भास्कर पटना से यह जानकारी निकल के आ रही है, जिसमें बताया जा रहा है टूट रही है उम्मीद, हर साल जितने रेलकर्मी रिटायर हो रहे हैं उससे आधे भी पद को नहीं भरा जा रहा है। रेलवे की धीमी प्रतिक्रिया के कारण बहाली पाँच से छः साल में पूरी हो रही है। ऐसे में इस बहाली को नहीं भरा गया तो रेलवे में काफ़ी संकट का सामना करना पड़ सकता है। रेलवे में दो पॉइंट पैंसठ लाख से अधिक पद खाली है और दो हज़ार बाईस के अंत तक पचास हज़ार पद और खाली हो जाएंगे। तो ऐसे में तीन लाख पंद्रह हज़ार पद खाली हो जाएंगे। खाली पद को नहीं भरा गया तो रेलवे में भविष्य में संकट हो सकता है। खाली पद को नहीं भरा गया तो भविष्य में संकट खड़ा हो जाएगा। दिसंबर तक पचास हज़ार से अधिक कर्मी और रिटायर हो जाएंगे। रेलकर्मी पर काम का बोझ बढ़ रहा है और हर साल रेलवे में रेलवे कर्मचारी की कमी हो रही है और इन जोन में इस प्रकार से पद खाली है जो आप लोग देख सकते हैं। प्रमुख जोन में खाली पद और आप लोग देख सकते हैं वर्ष भर रिटायर हुए कर्मी की भी जानकारी दी गई है। यानी इसी प्रकार से अगर हाल रहा तो रेलवे में आने वाले समय में काफ़ी संकट हो सकता है। तो ऐसे में सरकार को इस बात पर ध्यान देना होगा और खाली पड़े पद को जल्द से जल्द भरना होगा और जो धीमी बहाली की प्रक्रिया है उसे भी दूर करना होगा। सरकार को ऑफिशियल कैलेंडर निकालना होगा और बहाली की प्रक्रिया को तेज करना होगा, तभी ही रेलवे में इस प्रकार की जो संकट आ रही है उसे दूर किया जा सकता है। तो रेलवे में अभी फिलहाल 2022 के अंत तक तीन लाख से अधिक पद खाली हो जाएंगे और इन सभी पद को भरना बहुत ही जरूरी है। बाकी आगे की जानकारी आप लोगों को the Education के माध्यम से मिलती रहेगी। Thank you watching for video.